इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर होते हैं और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी टांड एज चालीस टैबलेड दवाओं से मिलकर बना है जिसका इस्तेमाल हाइपटेंशन यानि की हाइब बलड प्रेश के इलाज में किया जाता है यह रक्त वहिकाओं को च साथ या बिना भूजन किये लिया जा सकता है इसका अधिक से अधिक लाब प्राप्त करने के लिए इसे नियमित रूप से और प्रतीक दिन एक निश्चित समय पर लें यदि आपकी कोई खुराक छूप गई है तो याद आते ही इसे ले लें कभी भी कोई खुराक न छोड करें और बहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोस पूरा करें डॉक्टर से बात किये बिना अचानक से लेना बंद न करें क्योंकि इससे आपके लक्षन और खराब हो सकते हैं इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में चक्कर आना सिरदर्द और मतली शामिल है ये आम तोर पर हलके होते हैं लेकिन अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या ये आपको परेशान करते हैं या कुछ दिन उसे अधिक समय तक चलते हैं इस दवा को लेते समय आपसे रक्ट चाप, गुर्दा समारोह और रक्ट शरकरा के स्तर की नियमित निग्रानी के लिए कहा जा सकता है इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीव या किड़नी की बीमारी है यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को अवश्य बताना चाहिए आपको अपनी स्वास्थि सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्यूंकि वे इस दवा से प्रभावित हो सकती है या प्रभावित हो सकती है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद